नमस्कार दोस्तो बेलकम टू माई चैनल आरके ट्रेंड इंडिया आसा करता हूँ कि आप सभी कुसल पूरबक होंगे दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं जो भी भाई बहन नौकरी के लिए परिशान रहते हों बैसे तो दोस्तो इस प्रतियोगता भरी दुनिया में नौकरी पाने के लिए पढ़ाई और मेहनत करने के बावजुद भी मन्चाही नौकरी नहीं मिल पाते जो भी भाई बहन काफी प्रयास करके ठक चुके हों और इंटर्विव दे दे कर परिशान हो चुके हों और उन्हें सफलता नहीं मिल रही हो तो दोस्तो उनके लिए मैं आज इ पानिवार के दिन एक बेदाग नीवू लेना है उसे चार भावों में काट लेना है ध्यान रहे नीवू नीची से जुड़ा रहना चाहिए उसके अलग-अलग टुकड़े नहीं करने हैं फिर उसमें थोड़ा सा सिंदूर और एक लोंका जुड़ा रखना है फिर आपको उस नीवू को लेकर किसी चौराहे पर जाना है और उस नीवू के चारों टुकड़ों को एके करके चारों दिशाओं में फेकना है यह काम करते समय आपको चल हट पीछे सब्द का साथ बार प्रियोग करना है दोस्तों यह मेरी 11 साल की मेहनत की कमाई है जो आज मैं आपके स सामने सेयर कर रहा हूं मैं अपनी डॉक्टि लैन में थोड़ा सा बिजी हो गया हूं इसलिए कहीं आने जाने का मौका नहीं मिल पाता सोचा के अपना अनभव दोस्तों के साथ सेयर करूं जिससे किसी का भला हो सके तो दोस्तों मैं पॉइंट पर आते हैं इस नीवू की प निकलने से पहले और सूरज छुपने के बाद काम नहीं करती यह तो हुआ आपका पहला काम दोस्तों जिससे आपके चारों दिशाओं के रास्ते खुल गए अब आपको आगे क्या करना है दोस्तों आपको अपने घर में एक हनवान जी की तस्वीर लगानी है जिसमें वो आसमान में उड़ते दिखाई दे रहे हों तस्वीर ठीक दरबाजी के सामने ही लगानी है जिससे घर में घुशते ही उस तस्वीर पर नजर पड़ जाए और सनिवार और मंगलवार के दिन किसी मंदिर में जाकर हनमान जी के चरणों में संतरी सिंदूर को लगाएं उसी सि सिंदूर लेकर अपने मस्तक पर एक तिलक लगाएं और अपने नोकरी या परिशानी के बारे में रुकेश्ट करें दोस्तों हनमान जी के लिए इतना करना कोई बड़ी बात नहीं है जब वो इतना बड़ा परवत ठाकर ला सकते हैं तो आपके लिए नोकरी देना कोई यह क्रिया आपको साथ सनवार और साथ मंगलवार तक ही करनी है धियान रहे यह क्रिया केवल भाईयों के लिए है क्योंकि बहनों के लिए बजरंग बली की सेवा निसेद बताई जाती है अब मेरी प्यारी बहनों के लिए क्या करना है गोर से सुन लें उन्हें उपरोक्त नीवू की प्रक्रिया करने के बाद हर रविवार के दिन सूरज निकलने के बाद एक लोटा मीठा जल सूरदेव को अर्पित करना है और साम को माद्रुगा की मूर्ति या तस्वीर के पास बैठकर एक चमेली के तेल का धीपक जलाना है और अपनी नोकरी के बारे में या ग्यारे रविवार तक करनी है दोस्तो अगर आप इन बताय हुए उपायों को पूरी श्रद्दा और भक्ती के साथ करते हैं तो आपको थोड़ी सी मेहनत करके ही और नोकरी मिल जाएगी और आपके बिगड़े काम बन जाएंगे अब तक सेकड़ो भाई भहन इसका अगर वीडियो पसंद आया हो तो पिलिज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सस्क्राइब जरू कर लेना